दर्शकों, दिल्ली के अंदर सीलिंग की वजह से व्यापार ठप हो चुका है। पहले जीएसटी की मार पड़ी, पहले नोटबंदी की मार पड़ी, फिर जीएसटी की पड़ी और अब सीलिंग। देखने में आ रहा है कि सीलिंग की जो तलवार है अब उत्तर पूर्वी लोकसभा में लटक चुकी है। हमारे बीच में विकास त्यागी साहब हैं जो कि अशोकनगर मंडल के अंदर कोषाध्यक्ष हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे सीलिंग की मार?
सीलिंग की मार तो आम जनता पे है और उसका कारण है दिल्ली सरकार।
जी।
अगर दिल्ली सरकार टाइम से पहले नोटिफिकेशन कर देती तो सुप्रीम कोर्ट इतना गहरा डंडा आम पब्लिक पर नहीं चलाती।
जी।
आज की रेट में सभी अस्त व्यस्त हुआ पड़ा है, सभी अपने व्यापार को लेकर इधर उधर भाग रहे हैं। वो किसका कारण है?
जी।
सिर्फ दिल्ली सरकार का। दिल्ली सरकार का ही कारण है कि आम आदमी की जेब में आज की रेट में घर चलाए या नई ज़मीन खरीदे उसके लिए।
बिल्कुल ठीक बात। सारा ठीक रहा। आप इसका मतलब दिल्ली सरकार पे फोड़ना चाहते हैं?
मैं ही नहीं फोड़ना चाहता, ये तो जनता खुद बता देगी कि मैं ठीकरा फोड़ रहा हूँ या उनकी नाकामी है।
जी। ऐसे में आज भारतीय जनता पार्टी क्यों नहीं सड़क पे आ रही जैसे पहले एंड यूपीए की गवर्नमेंट थी?
भारतीय जनता पार्टी कैसे आ जाए, सुप्रीम कोर्ट का अमान्य कैसे करे? सुप्रीम कोर्ट हमने सर्वोपरि की हुई है, उसका हम अनादर नहीं कर सकते।
जी। आ,
हम, हमें पता है कि हमारा वोट बैंक खराब हो रहा है, हमें पता है कि हम परेशान हैं, लेकिन हम किसे बोले?
जी।
दिल्ली सरकार ने जो कर दिया है उसको भुगत रहे हैं।
ऐसे में व्यापारी वर्ग करे तो करे क्या?
आमतौर पर तो देखा जाए बीजेपी का 80% जो आदमी है वो व्यापारी ही है और हम ही परेशान हैं।
जी। जी।
आम आदमी का कुछ नहीं है, आम आदमी तो हम ही है ना, आम आदमी पार्टी का कुछ नहीं है। लेकिन रास्ता तो अब सुप्रीम कोर्ट ही अगर कोई दया दृष्टि दिखाए तो शायद सीलिंग ना हो, लेकिन दया दृष्टि दिख नहीं रही है।
कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। जी। दिल्ली के अंदर अगर आम आदमी पार्टी के विधायकों से बात करो तो वो सीधा सीधा ठीकरा फोड़ दे, फोड़ देते हैं कि एलजी साहब काम नहीं करने दे रहे।
एलजी साहब इसमें क्या करेंगे? आप कह रहे हैं काम नहीं करने दे रहे, एलजी साहब करेंगे नोटिफिकेशन?
जी।
नोटिफिकेशन तो आप करेंगे, और जो आपने नोटिफिकेशन किया उसे गवर्नमेंट ने भी, क्या बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी हटा दिया।
कोई कोई भी सीलिंग के लिए बोलने के लिए तैयार नहीं है, सब चुप मौन हुए बैठे हैं।
भाई साहब देखो, हमने आपको बता दिया, आपने पूछा, हम बोल रहे हैं ना, सुप्रीम कोर्ट के आगे हमारी नहीं चल रही, इसका तो सिर्फ दिल्ली सरकार ही निवारण निकाल सकती है, और वो निकालना चाहती नहीं है क्योंकि वो उसे पता है कि एमसीडी में बीजेपी है, सीलिंग करने तो एमसीडी में बीजेपी ही जाएगी।
जी जी जी। विकास जी, कहीं ऐसा ना हो कि 2019 में आपको भी नुकसान हो।
देखो, नुकसान फायदा तो बाद में सोचा जाए, पहले तो जनता के बारे में ये सोचा जाए कि इसका निवारण निकले तो निकले कैसे।
रोजी रोटी पर का सवाल है।
मैं तो खुद कह रहा हूं कि इसका निवारण निकले तो निकले कैसे, हमारी चिंता इस पे है। 2019 की भी चिंता है, लेकिन उससे बड़ी चिंता हमारे लिए पब्लिक के लिए है कि हम पब्लिक को कैसे बचाएं।
जी।
ऐसे में जनता से क्या अपील, क्या निवेदन करना चाहेंगे और खासतौर से व्यापारियों से?
जन जनता और व्यापारियों से हम थोड़ा सा धैर्य चाहेंगे कि थोड़ा और धैर्य बना के रखें, हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं।
जी। कितना धैर्य बनाएंगे? पहले नोटबंदी में मार पड़ी, फिर जीएसटी के उस पे मार पड़ी और अब सीलिंग।
देखो,
धैर्य की भी एक सीमा होती है।
मैंने माना, लेकिन हमेशा कुंदन तो तबके निकलता है। हम व्यापारी हैं, मैं भी व्यापारी हूँ, तो कहने का मतलब है थोड़ा और धैर्य जब हमने बना रखा है, मैंने भी बना रखा है, तो और धैर्य बना के हमें पार करनी है नदी।
जी। जी।
ऐसा नहीं है कि हम यहाँ अटक जाएंगे, नहीं अटकेंगे, लेकिन फिर भी धैर्य बनाए।
आज कृष्ण जन्माष्टमी है, आप प्रभु गोपाल जी से निवेदन अपील करेंगे कि व्यापारी को जीवन दान दें,
बिल्कुल, हम तो आज भी पूजा अर्चना करेंगे इसी बात के लिए कि व्यापारियों का कुछ भला हो जाए।
क्या शुभकामना देना चाहेंगे?
कृष्ण जन्माष्टमी की सभी क्षेत्रवासियों को और व्यापारियों को हार्दिक शुभकामनाएं।